नमस्कार आपने लोगिन किया है क्रिकेट न्यूज IPL 2018 के 27 वे मुकाबले में एविन लेविस और कप्तान रोईश शर्मा की टुफानी बल्लेबाजी पारी की बदवलत मुंबई इंडियन्स ने शनिवार को एक तरफे मुकाबले में चेनने सुपर किंग्स को 8 विकिट से हरा दिया मुंबई ने चेनने को हरा कर इस लीग में अपनी दूसरी जीत दर्ज की चेनने सुपर किंग्स ने पहले बल्लेबाजी करते हुए निधारित 20 ओवर में 5 विकिट के नुकसान पर 119 बनाए जिसके जवाब में मुंबई इंडियन्स की टीम दो गैंशेस रेते हुए 170 रन बना कर मैच अपने नाम कर लिया मुंबई की कप्तान रोहिश शर्मा को शांदार पारी खेलने के लिए मैन अबदा मैच से नवा जा गया रोहिट ने 33 गेंदों में 6 चोक के और 2 छको की मदद से 56 रन की नाबाद पारी खेली इसी जीत के साथ ही IPL 11 के प्ले ओफ में परवेश पाने के संकट से जूज रही मुंबई इंडियन्स ने चैनिस सुपरा किंग्स को मार दे कर इस कोर कार्ड में छटे पाउदान पर पहुँच गए हैं जबकि 5 मैच जीत कर शीश पर काभी चैनिस सुपरा किंग्स उसी स्तान पर बनी हुई है आज के लिए इतना ही और खबरों के लिए बने रहे है किर्केट मेंस के साथ